अगर आपको माइलेज मशीन चाहिए, उसी के साथ पावर एंड फीचर चाहिए ना, ट्वेंटी लाख के अंदर आपने सुना होगा grand vitara आपके लिए बहुत सही चॉइस है, बहुत सजेशन आता है, बट क्या प्रैक्टिकली आपके लिए ये सही रहेगा वो आज बात करेंगे। अंदर स्पेस कैसा है, चलता कैसा है, माइलेज कैसा मिलता है और परफॉर्मेंस, सेफ्टी को लेके भी बातें करेंगे। यह है अपने पास Maruti Suzuki Grand Vitara. एक महीने से हम इसे चला रहे हैं, माइलेज हमें जो है बहुत ही बेहतरीन मिला, उसमें कोई शक तो है नहीं। वैसे डिटेल में बात करेंगे, ऐसे कंज्यूमर रिव्यू रहेगा। देखिए, सबसे पहले स्पेशल thanks कहूंगा NEXA Bongaigaon को ये कार हमें प्रोवाइड करने के लिए। कोई भी मारुति सुजुकी NEXA कार के लिए आज ही आप इन्हें कांटेक्ट कर सकते हो। स्क्रीन पर डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको जो है नंबर दिख रहा होगा। स्टार्ट करेगा लुक से ना, तो सबसे पहले फ्रंट लुक नो डाउट एक एस यू वी का लुक अच्छा खासा देखने को मिलता है। अगर आप हाइट देखते हो बहुत ही अच्छा है, मेरा हाइट अप्रॉक्सीमेटली फाइव एट है, तो बोनेट अच्छा खासा हाइट का देखने में मिलता है। डी आर एल प्लस indicator ये कन्वर्टेबल वैसे रहने वाला है, by the way base model से ही सेम है। और उसी के साथ टॉप मॉडल क्योंकि है तो जेनॉन प्रोजेक्टर यहाँ पे दिया जाता है, तो इसका थ्रो ना बहुत बेहतरीन निकल के आता है। आजकल जैसे फॉग लाइट नहीं मिलता है किसी भी गाड़ी के अंदर, तो इसके अंदर भी नहीं है। मुझे पर्सनली इसका जो ग्रिल यूनिट है ना वो बहुत पसंद है। और three sixty degree by the way यहाँ पे कैमरा आपको दिया जाता है एंड डुअल टोन के अंदर विथ क्लैडिंग आपको बम्पर दिया जाता है। ग्राउंड क्लियरेंस ह्यूज प्लस है, दो सौ दस एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस है। मैं अगर प्रैक्टिकली बताऊँ तो हम ना ऐसे रोड क्रॉस कर रहे थे, जो वो बीच में क्या बोलते हैं चलने वाला जो चीज़ होता है ना फुट स्टेप्स, उसके ऊपर से, तो वो एक प्रैक्टिकल रहने वाला है। सेवनटीन इंचेस का आपको यहाँ पे एलॉय देखने में मिलता है with dual tone diamond cut, काफ़ी अच्छा है। ऑल बॉडी क्लैडिंग आप यहाँ पे देख सकते हो। डिस्क है, A B S E B D, E S P, hill hold आपको यहाँ पे देखने में मिल जाता है एंड ऑब्वियसली ट्रैक्शन कंट्रोल को आप नहीं भूल सकते। साइड प्रोफाइल में बात करें तो बड़ा ही प्यारा सा एक एस यू वी में जो एलिगेंट लुक चाहिए वो है, आपको रूफ रेल देखने में मिलता है, ह्यूज पैनोरामिक सनरूफ और इस सनरूफ का एक प्लस भी है। और शार्क फिन एंटीना आप यहाँ पे देख सकते हो। और ये विंडो लाइन में जो क्रोम है ना ये बड़ा सही यहाँ पे लुक दे देता है। और एक चीज़ मैं मुझे बहुत अच्छा लगा, क्रेटा में और वो सेल्टॉस में ये चीज़ नहीं है, दोनों साइड ना आपको यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर देखने में मिलता है, तो ये बड़ा काम का है क्योंकि वो साइड अगर आप अंदर नहीं जा सकते तो यहाँ से आप वैसे जा सकते हो। बाकी फ्यूल लीड आपका जो है इस साइड होता है। ये वाला चीज़ अगर खुल जाता है ना, जैसे क्रेटा में होता है अनलॉक होता है तो प्रेस करते ही, ये मिसिंग है, तो ये एक चीज़ है। वैसे पीछे के लुक की बात करूँ ना तो इसका रेयर प्रोफाइल मेरा पर्सनल फेवरेट रहने वाला है। सबसे पहले तो जो मुझे पसंद है भाई ये वाला चीज़। और मैंने ना पूछा कुछ लोगों को कि पर्सनली मुझे ही सिर्फ पसंद है कि, कि सबको, बट हाँ सबको ही अच्छा लगा, तो ये चीज़ आपको भी शायद पसंद आएगा, कमेंट में ज़रूर बताना, तो उससे हमें भी एक पता लगेगा कि हाँ रियली सबसे अच्छा है। बाकी यहाँ पे क्रोम है, defogger, wiper, high stop brake light, और ये स्पॉइलर ना देखने में वैसे काफ़ी अच्छा लगता है। और उसी के साथ यहाँ पे ये वैसे एक्सेसरी शोरूम की तरफ से लगाया गया है, बट अच्छा लुक निकल के आता है। डुअल टोन के अंदर बम्पर है, क्लैडिंग है, पार्किंग सेंसर है, ऑब्वियसली कैमरा है जैसे बोला थ्री सिक्सटी डिग्री।
और हाँ जी, आपको काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे बूट स्पेस देखने में मिलता है। और क्योंकि हम थोड़ा सा ट्रिप में गए हुए थे तो अभी भी चीज़ें हैं, बारिश कंटिन्यू चल रहा है, तो पीछे देखते हैं स्पेस कैसा है। वैसे मैं आपको बता दूं, तीन लोग हम लोग बैठ के मतलब ऐसे मस्त एक ट्रिप करके आए शिलोंग का, तो उससे वैसे हमें पता है कि स्पेस अच्छा है, बट बात करेंगे। ओके, यहाँ पे चेक करें ना तो सबने ये चीज़ कहा कि हाँ अच्छा प्लास्टिक देखने में मिलता है। ये आप जाके शोरूम में एक बार चेक करना तो आपको पता लगेगा ये क्रेटा से बेटर है, ये चीज़ बताऊंगा। बाकी यहाँ पे आपको जो है क्रोम है, यहाँ पे पावर विंडो का कंट्रोल है, और ये ना यूवी कट जो ग्लास है वो है, तो धूप नहीं आता। बाकी ये सब चीज़ें हैं। यहाँ पे लेदर दिया गया है प्रॉपर स्टिचिंग के साथ। बाकी फाइव एट मेरा हाइट है तो मैं भी यहाँ पे थोड़ा बहुत पीछे बैठा था। अंदर बैठने के बाद ना सबसे पहले तो स्पेस आपको काफ़ी सही देखने में मिलता है और थोड़ा सा ना स्पेशियस फील होता है। अब इसका रीज़न डेफिनेटली जो ग्लास है वो काफ़ी अच्छा खासा वाइडर ग्लास आपको देखने में मिलता है। पैनोरामिक सनरूफ आपको क्योंकि दिया गया है। फाइव एट मेरा हाइट है, सेम ये सीट को मैंने एडजस्ट करा मेरे अकॉर्डिंग, बट लेग रूम आप खुद यहाँ पे देख सकते हो बहुत ही अच्छा है। और एक दोस्त हमारे यहाँ पे छः फीट का भी बैठ रहा था तो उनने भी ये चीज़ कहा। हेड रूम भी मेरे पास सही है, वैसे छः फीट के लिए भी सही ही रहेगा, टच तो होगा नहीं। अदरवाइज आराम से पैर आप ऐसे नीचे भी रख सकते हैं। और अंडर थाई सपोर्ट काफ़ी आपको यहाँ पे सही मिलता है। बाकी यहाँ पे आर्मरेस्ट है डेडिकेटेड आपका, दो कप होल्डर भी आपको देखने को मिलता है। अगर आप काम करते हैं तो ऐसे करके आराम से अपना काम जो भी है वो करते करते जा सकते हैं। पीछे आपको यहाँ पे डेडिकेटेड एसी वेंट्स या फिर ब्लोअर वेंट्स जो भी कह लो वो आपको देखने को मिलता है। ऑफ ऑन वैसे आप कर सकते हो। एंड दो फर्स्ट चार्जिंग टाइप सी देखने को मिलता है। और भाई ट्रिप में ये जितना प्लस आपको देगा ना, दो होने के बाद झगड़ा नहीं होता है। और आप नीचे फ़ोन भी वैसे रख सकते हो। सामने चेक करते हैं तो सबसे पहले ये चीज़ मुझे सही लगा, one touch down and one touch up आपको देखने को मिलता है। और यहाँ से आप आर पी एम वैसे कंट्रोल कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे स्पेस है ऑब्वियसली, नीचे बॉटल होल्डर एंड ऑल देखने में मिलता है। आ, एक चीज़ बताऊंगा इसमें ना इन एंड आउट आपको काफ़ी एक ह्यूज प्लस देखने में मिलता है। मैं अगर स्टार्ट करूँ, दरवाज़ा खुला है बट स्टिल जो रिफाइनमेंट है ना वो मुझे बहुत ह्यूज प्लस लगा। वैसे ये ऑटोमेटिक वाला वेरिएंट है तो चला चलाने में बहुत मज़ेदार और आसान हो जाता है। आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक। और लेदर आपको यहाँ पे देखने में मिलता है और काफ़ी अच्छा क्वालिटी का वैसे लेदर आपको दिया जाता है। एंड ऑटोमेटिक में पैडल शिफ्टर्स है तो ऑटोमेटिक की तरफ एक बार जाना भाई बहुत आसान हो जाता है चलाना। एंड उसी के साथ आपको यहाँ पे जो है लेफ्ट साइड में wiper control and obviously right side में आपका लाइट्स का कंट्रोल जो है वो है। Steering mounted control buttons obviously देखने को मिलेगा क्योंकि ये टॉप मॉडल है, वैसे लोअर वेरिएंट से डेल्टा से ही आपको मिलता है। क्रूज कंट्रोल आपको यहाँ पे देखने में मिल जाता है और यहाँ से आप ऑडियो एंड ऑल कंट्रोल कर सकते हैं। एम I D की यहाँ पे बात करें तो सारा जो इन्फॉर्मेशन है ना वो आपको देखने को मिलता है, real time mileage and all, तो काफ़ी सही से आपको एक एम I D यहाँ पे देखने में मिलता है। ह्यूज टच स्क्रीन ऑब्वियसली आपको यहाँ पे सेंटर कंसोल में देखने को मिलता है और इसका लुक ना बड़ा सही है। और एक चीज़ डेफिनेटली कहूँगा, साउंड आउटपुट बहुत अच्छा है और Android Auto and Apple CarPlay ना यहाँ पे वायरलेस भी सपोर्ट के साथ देखने में मिलता है। और रिवर्स एक बार मैं आपको सबसे पहले बता दूँ, थ्री सिक्सटी डिग्री आपको यहाँ पे देखने में मिलता है। और कैमरा का जो क्वालिटी है वो भी सही है यहाँ पे। बाय the way सारा एंगल सही है, लेफ्ट साइड वाला आपका रहने वाला है। एंड हाँ जी, ये चीज़ मुझे सही लगा, ये काफ़ी प्रैक्टिकल हो जाता है खास करके छोटा जगह में अगर आप पार्क करते हैं तो। आ, बाकी हाँ, थोड़ा सा आपको मैं गाना अगर सुनाऊँ यहाँ पे, वैसे आप सुन सकते हो, एक आइडिया लग गया होगा। तो काफ़ी अच्छा आपको जो है बेस एंड स्पीकर्स बेसिकली देखने को मिलता है। आ, उसी के साथ सेंटर कंसोल में नीचे अगर आप चले आते हो हैजर्ड लाइट आपको देखने को मिलता है। इसी इवेंट्स के छोटा छोटा डिजाइन आप बहुत प्यारा है। एंड नीचे आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल दिया गया है, वो वैसे बेस मॉडल से ही मिलता है। बाकी एसी इसका काफ़ी सही है एंड प्रैक्टिकल एसी रहने वाला है। एंड ट्रैक्शन आप ऐसे कंट्रोल कर सकते हो, मतलब off and on, idle start stop देखने में मिल जाता है। उसी के साथ नीचे अगर आप देखते हैं तो फ़ोन यहाँ पे रख सकते हो। वैसे वायरलेस चार्जिंग जो है वो अभी भी मिसिंग है और ट्वेल्व वोल्ट पावर सॉकेट है और एक बस यू एस बी है। यार सामने ना एक फर्स्ट चार्जिंग टाइप सी या फिर यू एस बी होना चाहिए था, वो हमें थोड़ा मिसिंग लगा, बट ठीक है, इसके लिए हम ये यूज़ कर रहे हैं। बाकी सेंटर कंसोल काफ़ी सही है, ये ऑटोमेटिक वाला है, टॉर्क कन्वर्टर वाला रहने वाला है। यहाँ पे आप आराम से अपना थोड़ा बहुत चाबी एंड ऑल रख सकते हो। दो कप होल्डर आपको यहाँ पे दिया जाता है, हम बॉटल रख के रखा है क्योंकि ट्रिप में ऑब्वियसली यही चलता है। बाकी एडजस्टेबल रहने वाला ये जो आर्मरेस्ट है लेदर के साथ है और नीचे भी अच्छा खासा स्पेस वैसे आपको यहाँ पे देखने में मिलता है। को-पैसेंजर साइड में आपके पास ना यहाँ पे मिरर एंड लाइट देखने को मिलता है, ये मुझे बहुत सही लगा। बाकी सेंटर में ऑब्वियसली हेलोजन लाइट है, यहाँ पे एल ई डी होना चाहिए था। पैनोरामिक सनरूफ को आप कैसे भूल सकते हो। उसी के साथ यहाँ पे भी आपको यहाँ पे लाइट एंड मिरर देखने में मिलता है। और मैं आपको ना एक सनरूफ का यहाँ पे प्लस बताता हूँ, ये पीछे तक खुल जाता है जो कि आपको किसी भी कार के अंदर नहीं है, तो ये प्लस भी आपको यहाँ पे देखने में मिलता है। और सीटिंग की भी मैं यहाँ पे बात करूँ ना तो काफ़ी अच्छा खासा साइड ग्रिप आपको यहाँ पे कंपनी ऑफर करता है और चलने में भी अच्छा है, मज़ेदार है। अब यहाँ पे चला के देखते हैं तो सबसे पहले बस आपको एक्सीलेटर ही पकड़ना है एंड क्योंकि ऑटोमेटिक है ये वन पॉइंट फाइव ना रिफाइनमेंट के साथ आपको ना यहाँ पे जो परफॉर्मेंस है वो भी ऑफर करता है। अब ये जो प्लस है ना डेफिनेटली, और स्टीयरिंग फीडबैक का डेफिनेटली मैं खुद नहीं, जो भाई यहाँ पे वीडियो कर रहे हैं वो भी क्योंकि चलाया हुआ है तो वो भी बोल रहा था कि काफ़ी एक्यूरेट, और जैसे आप छोड़ देते ना बिल्कुल एक्यूरेट लोकेशन में आ जाता है। और एक चीज़ कहूँगा यहाँ पे, क्योंकि रास्ता थोड़ा टूटा हुआ है तो आपको भी पता लगेगा, सस्पेंशन सेटअप इसका ना बहुत अच्छे से ट्यून्ड है। जैसे कि जैसे अभी आप देखना, ये देख सकते हैं आप, क्योंकि हम थोड़ा सा अभी स्लो चल रहे हैं तो थोड़ा सा आपको जो है सॉफ्टर यहाँ पे फील होता है। जैसे ही मैं यहाँ पे थोड़ा सा हाई स्पीड मतलब सेवेंटी क्रॉस कर जाऊंगा ना, तभी जो है थोड़ा सा स्टीफ हो जाता है, ताकि आपका जो बैलेंस है वो सही से बना रहे। और ये चीज़ मुझे बहुत ही सही में अच्छा लगा। ये चीज़ ना पहले मारुति में नहीं हुआ करता था, बस स्टीफ ही हुआ करता था। बाकी ओवरटेकिंग ऑब्वियसली बटर स्मूथ आपको यहाँ पे जो है देखने में मिलने वाला है, बिल्कुल आप आसानी से यहाँ पे जो है ऐसे कुछ क्रॉस कर सकते हैं। और क्योंकि विजिबिलिटी आपके पास बहुत बेहतरीन है ना, तो वहाँ पे आपको एक और प्लस डेफिनेटली देखने में मिलेगा। इसी के साथ ऑटोमेटिक का यहाँ पे जो ट्यूनिंग है वो आप बिल्कुल देख सकते हो। जैसे ही आप एक्सीलेट फुल करोगे तो ये जो है अपना गियर जो है वो डाउन कर देता है। अब इससे जो है आसानी हो जाता है। फिर से यहाँ पे ख़राब है रोड, तो वीडियो में ही आपको पता लग गया होगा थोड़ा सा, क्योंकि हम स्पीड में थे तो स्टीफर आपको फील हुआ होगा। एंड परफॉर्मेंस Amazing, literally amazing. Already यहाँ पे सिक्सटी क्रॉस्ड है और रिफाइनमेंट भी आपको यहाँ पे देखने को मिलता है और यहाँ पे अस्सी हम क्रॉस हो चुके हैं। तो ओवरऑल एक बहुत बेहतरीन कार है। हाँ, आप माइलेज का यहाँ पे पूछोगे सिटी और हाईवे, क्योंकि हम ट्रिप में थे और हम लोग जो है पाँच लोग थे, बेसिकली छः भी थे कभी कभी, बट मेनली पाँच लोग थे। तो हमें जो है विथ एसी अराउंड अराउंड हम लोगों का सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी किलोमीटर का ट्रिप था और कुछ हमें जो है सेवनटीन पॉइंट फाइव का हमें माइलेज मिला। और ऑब्वियसली हमने अच्छे से तो ड्राइव नहीं किया, मतलब माइलेज निकालने के लिए या फिर नॉर्मल भी अगर आप चलाओगे ना क्रूज में अस्सी में लगा के, तो मुझे लगता है ये आपको आराम से नाइनटीन दे देगा। तो मुझे तो ये कार बहुत बेहतरीन लगा। बाकी आप इसके बारे में क्या सोचते हैं या फिर कुछ भी आपका अगर कंफ्यूजन है ना, आप हमें कमेंट में बोल सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर जो है हम bye guys, thank you so much.